अनलॉक वन में मिली छूट के साथ ही राजधानी के जगतपुरा के शूटिंग रेंज में अब शूटर्स आने शुरू हो गए हैं। शॉटगन और पिस्टल के अभ्यास सत्रों में खिलाड़ियों की संख्या बढ़ गई है। ओलंपिक सिल्वर मेडलिस्ट शूटर और सांसद कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़, अपूर्वी चंदेला, दिव्यांश पवार जैसे खिलाड़ी इसी रेंज से आए हैं। लेकिन ओलंपिक और पैरा ओलंपिक जैसे खिलाड़ियों की सौगात देने वाले इस रेंज में आज भी पुराने मैनुअल टारगेट्स पर ही खिलाड़ी अभ्यास कर रहे हैं। मैनुअल टारगेट्स देश भर के ज्यादातर जगहों में बदले जा चुके हैं, लेकिन इस रेंज पर अभ्यास उसी पुराने ढर्रे पर चल रहा है। यही कारण है कि मौजूदा समय में ज्यादातर निशानेबाजों को यहां इलेक्ट्रॉनिक टारगेट्स नहीं होने के चलते बाहर रुझान करना पड़ रहा है। इसको लेकर पिछले साल खेल मंत्री अशोक चांदना ने खिलाड़ियों से तीन महीने में ई टारगेट्स लगाने का वादा किया था, जिसका पूरा होने का इंतजार था, लेकिन लॉकडाउन ने और वक्त लगा दिया। बहरहाल कोरोना संकट के बीच यहां अभ्यास करने वाले खिलाड़ियों के लिए यह असुविधा कहीं आगे चलकर उनकी राह का रोड़ा न बन जाए। उम्मीद की जानी होगी कि खेल विभाग जल्दी अपना वादा निभाएगा और रेंज पर शूटर्स को जल्द ही इलेक्ट्रॉनिक टारगेट्स मिलेंगे।